Hello friends, welcome to my channel. इस प्लॉट का साइज़ है 25 फीट बाई 40 फीट और यह प्लॉट east facing है, यानी पूर्व दिशा में आपका रोड रहेगा। और इस प्लान को मैंने वास्तु के अकॉर्डिंग बनाने की कोशिश की है। तो चलिए देख लेते हैं कैसे इस ड्राइंग को अरेंज किया गया। इस ड्राइंग में आपका मेन एंट्रेंस यहाँ से होगा, यानी स्टेयर के नीचे से। इस प्लान को आप पहले ठीक तरह से देख लीजिए। अगर आपको यह प्लान पसंद आती है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। इस प्लान का पीडीएफ लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया सभी डायमेंशन के साथ। तो फ्रेंड्स, इस डोर से अंदर आते ही स्टेयरकेस। इस स्टेयरकेस का फर्श ज़मीन से एक फीट की ऊंचाई पर है और आपका घर का फर्श ज़मीन से ढाई फीट की ऊंचाई पर है, इसलिए यहाँ पर मैंने पाँच राइज़र दिए। एक राइज़र आपका छः इंच का होगा। ये है आपका फर्स्ट राइज़र और ये सेकेंड राइज़र। और इस डोर से अंदर आते ही यहाँ पर आपको और तीन राइज़र यानी दो स्टेप दिखाई देंगे। ये दोनों स्टेप कवर करते ही स्टेयरकेस का फर्स्ट लैंडिंग। बाईं तरफ है आपका स्टेयरकेस का अप और यहाँ पर एक डोर। इस डोर का रहने से आप अपने ग्राउंड फ्लोर या फिर फर्स्ट फ्लोर को रेंट पर दे सकेंगे। इस डोर से अंदर आते ही यहाँ पर आपको ड्राइंग रूम मिलेगा। इस ड्राइंग रूम के दाहिने तरफ मैंने सिटिंग एरिया दी है और बाएं तरफ इस वॉल के साथ मैंने दिए टीवी यूनिट। इस ड्राइंग रूम में वेंटिलेशन के लिए यहाँ पर मैंने दो विंडो दिए, तो वेंटिलेशन यहाँ से हो जाएगा। और इस ड्राइंग रूम का साइज़ है तेरह फीट दो इंच बाई ग्यारह फीट दस इंच। ये है आपका फर्स्ट बेडरूम का डोर। इस डोर का साइज़ है तीन फीट और ये बेडरूम तेरह फीट चार इंच बाई दस फीट दस इंच का होगा। इस बेडरूम के साथ अटैच टॉयलेट भी है। इस डोर का साइज़ है ढाई फीट और टॉयलेट का साइज़ है चार फीट बाई तीन फीट सात इंच और ये वेंटिलेटर दो फीट का होगा। इस बेडरूम में मैंने दो विंडो दिए। ये विंडो आपका पाँच फीट का होगा और ये विंडो आपका चार फीट का। और इस बेडरूम के साथ एक पोर्च भी है। इस डोर का साइज़ है तीन फीट और पोर्च का साइज़ है तेरह फीट चार इंच बाई तीन फीट तीन इंच। अब इस पोर्च से बाहर आते हैं और इस बेडरूम से भी, और देखते हैं आपका सेकंड बेडरूम। इस बेडरूम का ऑपोजिट में यहाँ पर मिलेगा सेकंड बेडरूम का डोर। इस डोर का साइज़ है तीन फीट और ये बेडरूम ग्यारह फीट ग्यारह इंच बाई बारह फीट का होगा। इस बेडरूम में मैंने एक ही विंडो दी है जो पाँच फीट का होगा। और इस बेडरूम में आपका बेड और बेडरूम का डोर पूर्व दिशा में है। और फर्स्ट बेडरूम में आपका बेड पूर्व दिशा में है और बेडरूम का डोर पश्चिम दिशा में। आप देखेंगे आपका थर्ड बेडरूम। इस डोर का साइज़ है तीन फीट और ये बेडरूम ग्यारह फीट ग्यारह इंच बाई बारह फीट का होगा। इस बेडरूम में मैंने दो विंडो दिए। ये विंडो आपका पाँच फीट का होगा और ये विंडो आपका चार फीट का। और इस बेडरूम में आपका बेड दक्षिण दिशा में है और बेडरूम का डोर पूर्व दिशा में। अब इस बेडरूम से बाहर आते हैं और देखते हैं आपका किचन एंड डाइनिंग। इस किचन का साइज़ है छः फीट दो इंच बाई पाँच फीट दस इंच। इस किचन में मैंने ओवन यहाँ पर दिए पूर्व दिशा में और यहाँ पर है आपका बेसिन और यह है किचन का वर्किंग एरिया। और इस किचन में मैंने एक ही विंडो दिया जो ढाई फीट का होगा। और इस किचन के सामने ही मिलेगा आपको डाइनिंग और यह डाइनिंग फोर यूज़र है। इस डाइनिंग रूम में मैंने दो विंडो दी है। ये विंडो आपका पाँच फीट का होगा और ये विंडो आपका तीन फीट का। और इस दोनों विंडो से ही ड्राइंग रूम का वेंटिलेशन हो जाएगा। और यहाँ पर है आपका बेसिन। इस डाइनिंग रूम में यहाँ पर मैंने पाँच इंच के वॉल दिए ताकि टीवी यूनिट यहाँ पर लग पाए। इस डाइनिंग रूम का साइज़ है छः फीट दो इंच बाई दस फीट चार इंच। अब इस डाइनिंग एरिया से बाहर आते हैं और देखते हैं आपका कॉमन टॉयलेट। यहाँ पर मिलेगा आपको कॉमन टॉयलेट का डोर। इस डोर का साइज़ है ढाई फीट और टॉयलेट का साइज़ है चार फीट बाई सात फीट दस इंच और ये वेंटिलेटर दो फीट का होगा। अब इस टॉयलेट से बाहर आते हैं और देखते हैं आपका स्टेयरकेस। इस स्टेयरकेस का साइज़ है दस फीट पाँच इंच बाई नौ फीट पाँच इंच। नौ फीट पाँच इंच आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक होगा। इस स्टेयरकेस में आपका आप यहाँ से होगा। यह है आपका फर्स्ट राइजर और यह फर्स्ट राइजर यहाँ से तीन फीट दस इंच की दूरी पर स्टार्ट होगा और आपका स्टेयर का चौड़ाई रहेगा तीन फीट तीन इंच। सिर्फ इस लाइन में स्टेयर का चौड़ाई रहेगा तीन फीट दस इंच। इस स्टेयरकेस में टोटल ट्वेंटी वन राइजर है। एक राइजर आपका छः इंच का होगा तो आपका घर का हाइट होगा साढ़े दस फीट। इस घर के फर्श से लेकर रूफ के टॉप लेवल तक। तो दोस्तों आप तक आपने देख लिया कैसे इस ड्राइंग को अरेंज किया गया। तो वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।